नमस्य दोस्तों मैं आपका host दोस्त महिश आपका स्वाइद करता हूँ मेरे YouTube चैनल पे आज के वीडियो में हम मेरे collection के 10 पैसे के सिक्कों के बारे में जानकारी हासिल करेंगे RBI ने आज तक 15 तरह के 10 पैसे के सिक्कों को जारी किया है जिसमें से सारे 15 के 15 मेरे collection में मौझूद है तो आएए देखते हैं आज का वीडियो हमारा पहला 10 पैसे का सिक्का 1964 से लेके 1964 सरस्त तक यानि 1964 से 1967 तक इस्यू किया जाता रहा ये सिक्का copper nickel का बना हुआ था हाला कि ये दूसरा सबसे चोटा सिक्का था और सबसे भारी 10 पैसे का सिक्का यही था ये weight में 4.9 ग्राम्स का था diameter 23 mm और thickness 2 mm की थी ये scalloped shape का था 8 cone थे इस सिक्के की पीछे में भारत और इंडिया लिखा हुआ था और अशोक स्थम भी बना हुआ था दूसरा सिक्का निकल ब्रास का बना हुआ था ये सिक्का भी पिछले copper nickel के सिक्के जैसा ही size में था पर weight में ये थोड़ा सहल का था 4.3 ग्राम्स का था diameter 23 mm की और thickness 2 mm की ये भी scalloped shape का था 8 cone थे इस सिक्के की तीसरा सिक्का standard circulation coin 1971 से लेकर 1982 तक 1971 से लेकर 1982 तक जारी किया जाता रहा ये ये aluminium का पहला 10 पैसे का सिक्का था और ये weight में पिछले दोनों सिक्कों से लगभग आधे वजन का था ये 2.3 ग्राम्स का था diameter 26 mm और thickness 2 mm की थी इस सिक्के में पिछले दोनों सिक्कों के वनिस्पत 8 नहीं बलकि 12 cone थे 10 पैसे के सिक्कों में से 15 में से साथ सिक्के FAO Food and Agriculture Organization को समर्पित था ये FAO को समर्पित पहला सिक्का था Plant Families Food for All के नाम से जाना गया ये सिक्का 1974 यानि 1974 में इस्यू किया गया था ये aluminium का बना हुए सिक्का वेट में 2.3 ग्राम का था 26 mm की डामेटर थी और तिकनिस 2 mm की थी हमारा अगला सिक्का Food and Agriculture Organization को समर्पित था ये सिक्का Women's Year को समर्पित था हाला कि ये सिक्का काफी घिस चुका है इसलिए मैं इस सिक्के का इतस्वीर भी इस वीडियो में दे रहा हूँ ये सिक्का 1975 में इशू किया गया था अलिमिनियूम का बना हुआ था वेट में 2.3 ग्रामस डियमेटर 26 mm और तिकनिस 2 mm की थी ये बारा कोणो वाला सिक्का था इस सिक्के के पिछले भाग में Equality, Development, Peace लिखा हुआ था यानि समानता, विकास और शान्ती लिखे हुए थे और सामली की भाग में अशोक स्तम का चित 26 यानि 1976 में इशु किया गया ये अलिमिनियूम का सिक्का, वेट में 2.3 ग्रामस का था, डियमेटर 26 mm और तिकनिस 2 mm की थी, सिक्के का पिछला भाग काफी घिस चुका है, इसलिए मैं इसकी एक तस्वीर आपको इस वीडियो पे देता हूँ, सामने की और अशोक स्तम बना ह हुआ था, दस पैसे लिखे हुए थे और भारत और इंडिया लिखा हुआ था, हमारा अगला सिक्का भी Food and Agriculture Organization को समर पिता, ये सिक्का Save for Development के नाम से जाना गया, 1977 में इशु किया गया, ये अलिमिनियूम का सिक्का, वेट में 2.3 ग्रामस का था, डियमेटर 24 mm और तिकनिस 2 mm क समर पिता, ये सिक्का Food and Shelter for All के नाम से जाना गया, 1978 में इशु किया गया, ये अलिमिनियूम का सिक्का 2.3 ग्रामस का था, डियमेटर 26 mm किती और तिकनिस 2 mm किती, अगला सिक्का International Year of the Child, Happy Child Nation's Pride के नाम से जाना गया, 1979 में इशु किया गया, ये अलिमिनियूम का सिक्का वेट म और तिकनिस 2 mm किती, अगला सिक्का Rural Women's Advancement के नाम से जाना गया, 1980 में इशु किया गया, ये अलिमिनियूम का सिक्का भी 2.3 ग्रामस का था, डियमेटर 26 mm और तिकनिस 2 mm किती, सिक्के के पिछले भाग में, ग्रामिंड महिलाओं की प्रगरती यानि रूरल Women's Advancement लिखा हुआ और सामने की और 10 पैसे लिखे हुए थे, अशोक स्तम बना हुआ था, भारत और इंडिया लिखा हुआ था, अगला सिक्का, 1981 में इसु किया गया, Food and Agriculture Organization को समर्पित World Food Day के नाम से जाना गया, 10 पैसे का ये सिक्का अलिमिनियूम का बना हुआ था, वेट में 2.3 ग्रामस का ये ये जिए चु किया गया, दस पैसे का सिक्का, नाइंथ एसियन गेम्स को समर्पित था, नवे ऐसियन गेम्स को समर्पित था, ये अलिमिनियूम का बना हुआ था, सीख्का, वेट में 2.3 ग्रामस का था, ता, डियमिटर फ्वेन्ट अम-मम और थीक्नेस 2 अमीम की थी EEA अलिमिलियूम के बने हुए 10 पैसे के श्रिंखला में सबसे आखरी सिख्खा 1983 से लेकर 1993 यानि 1983 से लेकर 1993 तक शुक्या जाता रहा और यह स्टैंडर्स सर्कुलेशन कोईन वेट में 1.8 ग्रैम्स का था डियामेटर 23 mm और थिकनेस 2 mm की थी 10 पैसे का आकरी सिख्खा स्टेनलेस टील का बना हुआ एक मात्र दस पैसे का सिख्खा था यह स्टैंडर्स सर्कुलेशन कोईन 1988 से लेकर 1998 यानि 1988 से लेकर 1998 तक इशुक्या जाता रहा यह सिख्खा वेट में 2 ग्रैम्स का था इसकी डियामेटर 16 mm की थी और थिकनेस 1.5 mm का था तो दोस्तो यह रही जानकारी मेरे कलेक्शन में 10 पैसे के सिख्खों के बारे में आशा करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा आपका समय देने के लिए धन्यवाद आपका दिन शुब हो